क्वेश्चन में क्या कहता है, अब ये छोटे छोटे क्वेश्चन है। Are on house property Delhi 60% property let out 15,000 पे। तो अब दो पार्ट हो गए हमारे प्रॉपर्टी के on the basis of area. एक 60% एरिया जो कि क्या है इसका 60% of the property let out LO हो गया, तो 40% क्या होगा, एसओ हो जाएगा, ठीक है। 40% सेल्फ ऑक्यूपाइड हो गया। Compute the income from house property information. तो सबसे पहले एमवी दे रखा है, तो एमवी 2 लाख दे रखा है, तो 60 40 में बांटना पड़ेगा, तो 60 में बांटेंगे तो एक बीस और 80। इसके बाद फेयर रेंट दे रखा है एफ आर, एफ आर दो आपका फेयर रेंट दे रखा है बाईस हजार रुपये पर मंथ, तो बाईस हजार इंटू में क्या करोगे 12 डिवाइडेड बाय इंटू 60%, तो वन फिफ्टी एट फोर हंड्रेड, ये आ जाएगा वन जीरो फाइव सिक्स हंड्रेड। इसके बाद स्टैंडर्ड रेंट दे रखा है एस आर, इसको भी बांट देंगे, कितने दे रखे हैं बीस हजार पर मंथ इंटू में 12 का 60% 144 और 96। तो अगर मैं निकालने जाऊं क्या एक्सपेक्टेड रेंट, तो एक्सपेक्टेड रेंट तो इसका तो इसका तो हो गया हमारा इन दोनों में से हायर लोअर 1,44,000, और इसका क्या आएगा जीरो, क्योंकि क्यों जीरो आया सर, क्योंकि क्या है सेल्फ ऑक्यूपाइड। अब ए ट्रिपल आर, इसका क्या आएगा ए ट्रिपल आर पंद्रह हजार रुपये महीने इंटू बारह एक अस्सी, और इसका आएगा जीरो। अब आ जाएगा जी ए वी वन एटी और जीरो माइनस एम टी, क्या म्युनिसिपल टैक्स पेड है, है तीस हजार, तो तीस हजार का सिक्सटी परसेंट आएगा यहाँ पे अठारह हजार, और बाकी यहाँ पे तो आएगा ही नहीं। क्या इंटरेस्ट है यहाँ पे, बिल्कुल इंटरेस्ट भी है, और साथ के साथ यहाँ पे मैं इसको थोड़ा अब स्मॉल कर दूं क्योंकि स्पेस कम है, थोड़ा ऊपर ले जाते हैं इसको।
एक अस्सी, एक बासठ, जीरो। ये क्या आ गया हमारा एन ए वी। इसके बाद minus twenty four A one sixty two पे थर्टी परसेंट, दैट इज अड़तालीस छः सौ। कितना बड़ा जाएगा ये, इसको और ऊपर ले जाते हैं, अड़तालीस छः सौ, और यहाँ पे रहेगा हमारा zero, twenty four B. Interest दे रहा है एक अस्सी, कहता है interest on money borrowing property which was acquired 2011, कोई मतलब नहीं है, इंटरेस्ट तो दे रहे हो ना आप एक अस्सी, तो सिक्सटी परसेंट आएगा आपका एक लाख आठ हजार और बाकी का यहाँ आ जाएगा बहत्तर हजार। अब सर यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि आप प्रॉपर्टी को क्या मान रहे हो, सॉरी आप रिज्यूम कौन सा मान रहे हो, 72 और एक लाख आठ हजार। क्वेश्चन में ओल्ड रिज्यूम से है, न्यू रिज्यूम से है। अगर क्वेश्चन कहता है ओल्ड रिज्यूम से है तब तो ये हमारा आंसर डन हो गया। अगर क्वेश्चन कहता है कि आपको एज पर 115 बी ए सी के हिसाब से लेके चलना है और न्यू रिज्यूम से, तो उस केस में ये वाला इंटरेस्ट माइनस करेंगे या नहीं करेंगे? देखो बड़ी छोटी छोटी बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी पड़ेगी एग्जाम के अंदर। अगर उसने यहाँ पे झट से बोल दिया कि as per new regime solution करो आप, तो सब कुछ ठीक होता, लेकिन बस चेंज कहाँ जाता है, यहाँ से हम बहत्तर हजार माइनस नहीं करते। तो यहाँ पे अगर हम देखें क्या आ रहा है इनकम, 162 माइनस माइनस एक लाख आठ हजार, तो ये आ गया 5400 पॉजिटिव और ये बहत्तर हजार नेगेटिव। तो I H P income from house property क्या आएगा, ये आ जाएगा हमारा 5400 माइनस 72,000, दैट इज triple six double zero. लेकिन अगर न्यू रिज्यूम होता तो बताओ क्या आता, फटाफट कमेंट में बताओ, न्यू रिज्यूम होता तो क्या आता, 5400, दैट्स इट, 5400 आ जाता। तो आपके बुक में शायद ये क्वेश्चन नहीं है ना, या है? है, हाँ।
वो आंसर नीचे डाल दिया इन्होंने। सर क्वेश्चन में मेंशन नहीं है तो कौन सा रिज्यूम फॉलो करें? क्वेश्चन में मेंशन ना हो तो आपको new regime by default follow करना पड़ेगा। वैसे हमेशा क्वेश्चन में मिलेगा, उसकी बात की चिंता मत करो, इसलिए मैं दोनों बातें भूल के चल रहा हूँ, क्योंकि अब डिफॉल्ट रिज्यूम हो गया न्यू। अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं बोल रहा है तो नीचे एक नोट लिखना है, as per the according to assessment year 24-25 any particular questions will be by default in the new regime. आप बोल दोगे वहां पे कि डिफॉल्ट न्यू रिज्यूम में होगा, उसका सॉल्यूशन कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। आपकी किताब में हालांकि इन्होंने दोनों से ही करके दिखा दिया, जो कि कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कोई दिक्कत यहां तक?